अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel domestic tailoring. आज हम बेबी गर्ल्स के लिए बहुत ही खूबसूरत से फ्रॉक्स के डिज़ाइन शेयर करेंगे। पार्टी ड्रेसेस होंगे, नॉर्मल भी पहने जा सकते हैं। तो वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं कि किस तरह से हमने ये लो कॉस्ट में ड्रेसेस तैयार किए हैं।
फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल व्यूअर्स, ये मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ब्लैक ड्रेस, जो कि मुझे बहुत ही पसंद है। ये मैंने अपनी बेटी के लिए बनाया है। ये देखें, ये मेरे पास एम्ब्रॉयडर्ड नेट थी जिसको मैंने इस तरह से डिज़ाइन किया है कि इसके नीचे मैंने रॉ सिल्क यूज़ की है और साथ में मैंने ये मलमल का फैब्रिक यूज़ किया है जो रेडीमेड के ड्रेसेस के फ्रॉक्स के नीचे भी अक्सर लगा हुआ आपने देखा होगा। और यहाँ पे इसकी जो स्लीव्स थी फुल एम्ब्रॉयडर्ड, मैंने इस तरह से इनको खुला सा रख लिया था। यहाँ पे इतनी इतनी सी मैंने खुली रखी हैं स्लीव्स और ऊपर मैंने इस जगह पे थोड़ी चुनट्स डाल के यहाँ पे ये मैंने ये सेम इसी तरह का मेरे पास पीको वाला फैब्रिक था थोड़ा सा, उसको मैंने चुनट्स डाल के यहाँ पे लगा दिया। ये बहुत ही खूबसूरत सी ऊपर से स्लीव्स को लुक दे रहा है। और नीचे बॉटम में इसी तरह से सेम मैंने रॉ सिल्क के ऊपर ये इतनी इतनी चौड़ी सी ये लगाई हैं फ्रिल्स बना के, और उनको मैंने इस तरह से तार वाली पीको करवाई है। और इसके नीचे भी मैंने ये रॉ सिल्क यूज़ की है और साथ में इस तरह से मलमल का फैब्रिक यूज़ किया है। ये डबल ट्रिपल फैब्रिक यूज़ होने की वजह से बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी और ख़ूबसूरत लगता है। पहन के इसकी लुक बहुत ही प्यारी लगती है। और आपको एक मज़े की बात बताऊं, ये जितने भी फ्रॉक्स के मैं आपके साथ डिज़ाइन शेयर करूंगी, इन तमाम की वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। ये देखें, यहाँ पे मैंने इस तरह से इनविजिबल ज़िप यूज़ की है, बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल में यूज़ किया है। अगर इस तरह से आप बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं कोई पहचान पाएगा कि ये रेडीमेड है या कि ख़ुद आपने तैयार किया है। और ये देखें, अंदर से इसकी ज़िप की लुक कुछ इस तरह से होगी और बाहर वाली साइड से इस तरह से इनविजिबल ज़िप हमने इसको लगाई है। और यहाँ पे ये स्ट्रैप्स लगाई हैं, ये वैसे ही खूबसूरत लगती हैं। और नीचे बॉटम में सेम जिस तरह से फ्रंट थी इसी तरह से ये बैक साइड है। और इसके साथ रेडीमेड टाइट्स है। इसके साथ हमने सेम कोई ट्राउज़र वगैरह नहीं बनाया, ना कि चूड़ी पजामा वगैरह बनाया है, बल्कि इसके साथ रेडीमेड टाइट्स लिया है सिंपल बिल्कुल। और ये इस तरह से वैसे ही नेट लेके बाज़ार से हमने ख़ुद से इस तरह से इसके साथ दुपट्टा तैयार किया है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट डिज़ाइन की तरफ।
ये वाला टाइट्स इसके साथ लिया है, बिल्कुल सिंपल वाला। ये बहुत खूबसूरत ड्रेस है, जो भी कोई देखता है उसको ये बहुत ही पसंद आता है। पहले मैं आपको इसकी फ्रंट और बैक दोनों साइड्स दिखा देती हूँ। ये देखें इसकी बैक से लुक कितनी खूबसूरत आ रही है। ये प्रिंटेड ऑर्गेन्जा ली थी जिसको हमने अम्ब्रेला कटिंग के साथ नीचे वाली साइड बॉटम की साइड कटिंग की है और इस तरह से ऊपर छोटी पेटी लगा के ये फ़्रॉक बनाया है। यहाँ पे इस तरह से फ्लावर बना के लगाया है और फ्लावर के अंदर ये बहुत ही खूबसूरत सा बकल यूज़ किया है। इसे आप फैंसी बटन भी कह सकते हैं। ये आसानी से मार्केट से मिल जाते हैं और इस तरह की इसकी स्लीव्स बनाई हैं यहाँ पे चुनट्स बना के। नीचे वाली साइड पे इसको सिंपल पीको करवाई है और इसके नीचे हमने ये रॉ सिल्क यूज़ की है। ये बहुत अच्छे वाली रॉ सिल्क है, इसीलिए इसमें बहुत ज़्यादा शाइन है और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। बैक से फ्रॉक की लुक कुछ इस तरह से आ रही है। यहाँ पे हमने इनविजिबल जिप यूज़ की है और ये देखें अंदर से इसकी लुक कुछ इस तरह से है। ये बिल्कुल गुम सिलाई में ये भी फ्रॉक कंप्लीट स्टिच किया है और यहाँ पे एक लंबी टाई वाली बटरफ्लाई यूज़ की है। इस फ्रॉक के साथ ये हमने चूड़ी पजामा बनाया है। अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट डिज़ाइन की तरफ। ये देखें वलीमे वगैरह के फंक्शन पे पहनने के लिए ये बहुत ही खूबसूरत और सिंपल सा ड्रेस है और दिखने में भी ये बहुत खूबसूरत लगता है। ये अक्सर इस तरह के दुपट्टे वगैरह भी होते हैं जिन पे इस तरह से माथा पट्टी बनी हुई होती है। अगर आपके इस तरह के दुपट्टे कोई पड़े हों तो बस समझ लें कि अभी वो ज़ाया नहीं है। उनसे आप इस तरह का खूबसूरत सा ड्रेस अपने बेबी के लिए ख़ुद तैयार कर सकते हैं। ये मैं ज़ूम करके इसकी लुक शेयर कर देती हूँ। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आपको ये आइडिया आप अपने पास सेव कर सकें। यहाँ पे मैंने इस तरह से ये लेस अटैच की है बारीक बारीक सी, और अंदर वाली साइड पे ये पाइपिंग लगा के इसको इस तरह से लुक दी है। यहाँ से फ्रंट से इसको ओपन रखा है और इस तरह से इसकी स्लीव्स बनाई हैं। यहाँ पे चुनट्स डाल के फ्रंट से इसको स्लीव्स को थोड़ा खुला रख लिया है इस तरह से, और यहाँ से ऊपर वाली साइड पे ये थोड़ी टाइट है। नीचे वाली साइड पे ये गोटी वाली लेस यूज़ की है और बैक से इसकी लुक कुछ इस तरह से आ रही है। यहाँ पे हमने इसको जिप अटैच की है और इसके साथ जो हमने चूड़ी पजामा बनाया है वो एक डिफरेंट स्टाइल में बनाया है, दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है।
ये देखें इस तरह से इसके अंदर हमने जो बारीक इलास्टिक होती है फिरकी में जिसको भर के हम सिलाइयाँ लगाते हैं, ये उसके साथ जस्ट हमने सिलाइयाँ लगा के इसकी चूड़ी पजामा तैयार किया है। और इसमें ऑरेंज शेड आ रहा था, इसलिए इसके साथ ये ऑरेंज नेट का दुपट्टा कंट्रास्ट किया है। अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट और लास्ट डिज़ाइन की तरफ। ये हमने इसके ऊपर जैकेट वाला स्टाइल बनाया है। ये देखें नीचे ये अम्ब्रेला फ्रॉक बनाया है। इसकी मैं फुल लुक आपको दिखाती हूँ। ये देखें ये वाला स्टाइल है इसका। इसकी जो ऊपर कोटी है इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग की कंप्लीट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी। ये देखें इस तरह से ये बहुत ही खूबसूरत लगती है बैक साइड से भी। इसके साथ भी हमने सिंपल चूड़ी पजामा बनाया है। और ऊपर से ये देखें यहाँ पे इसको बिल्कुल हमने गुम सिलाई के साथ सिलाई किया है। और इस जगह पे हमने बटन यूज़ किए हैं जिनको हमने अंदर वाली साइड पे अटैच किया है ताकि यहाँ से थोड़ी खुली ना रहें। और इसकी ये पफ स्लीव्स बनाई हैं। इनकी कंप्लीट कटिंग एंड स्टिचिंग की वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और हमारे चैनल domestic tailoring को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।